की बात कर रहे हैं नवरत्न शेयर, नौ ऐसे शेयर जिनमें कुछ खबर है या तो उसमें कोई इंफॉर्मेशन है या फिर डीलिंग रूम की कोई गपशप है। न्यूज फ्लो के बेसिस पर भी इन स्टॉक्स को पिक किया है। शरद खास कई सारे स्टॉक्स में ये चुनकर नौ स्टॉक आपके लिए लेकर आए। आइए एक बार शरद से समझते हैं। शरद बताएं कौन से आज के नवरत्न शेयर?
जी बिल्कुल, जो हमारे नौ के नवरत्न शेयर्स है, इसने हमने सारे सैकड़ों शेयर्स के जो है एनालिसिस किया और हमने नौ शेयर्स जो है लेके आया है। और याद रखिए इसमें हमारे जो है खबरों वाले शेयर्स हैं, कुछ बिग बोल्ड ब्रोकरेज हैं और जो है बाज़ार की खबर जो मूविंग मार्केट मूविंग न्यूज़ है उस पर हम फोकस करने वाले हैं। लेकिन आप जो है अपनी पेन और पेपर जो है लिख ले आइए और उसको नोट करिए। सबसे पहला स्टॉक है वो है HDFC Bank. अब यहाँ पे जो है सबसे पहली बार जो है रिजल्ट्स आ रही है उनकी मर्जर के बाद HDFC और HDFC Bank के साथ। एंड ऑफकोर्स जो नंबर्स है सिक्वेंशियली कंपेरेबल नहीं है, लेकिन largely inline set of numbers देखने मिली है। नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो थोड़ी सी स्लाइट मिस हुई है एस्टिमेट से, लेकिन अगर आप पैट के बारे में बात करें या एसेट क्वालिटी की तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने मिला है। दूसरा शेयर जो फोकस पे रहेगा वो है Jio Financial services. इनके नंबर्स की अगर बात करें तो largely inline set of numbers है, लेकिन नंबर्स कंपेरेबल नहीं है क्योंकि पहली बार जो है वो नंबर्स डिक्लेयर किए है। याद रखिए इनके जो इंपॉर्टेंट बात है वो है कि उन्होंने कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन्स जो है अपने 300 स्टोर्स में जो है लॉन्च किए हैं और इसके अलावा 24 इंश्योरेंस कंपनी के साथ उन्होंने करार किया है। आगे जाते हुए भी उन्होंने इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि कौन से नए नए बिजनेसेस में वो घुसेंगे, तो बाज़ार की जो नज़र है उस पर रहनी चाहिए, स्पेशली जो बिजनेस और मर्चेंट लोन्स हैं छोटे व्यापारी को लेके या इंडिविजुअल सोल प्रोप्राइटर्स को लेके, उनमें लॉन्चेस देखने मिलेंगे। इसके अलावा ऑटो लोन्स में भी आने वाले हैं, लोन अगेंस्ट शेयर्स में और डेबिट कार्ड की जो आप कह सकते हैं एक्सपेंशन उसमें भी वो फोकस करने वाले हैं। तो ये Jio Financial services का दूसरा स्टॉक रहेगा। तीसरा स्टॉक जो फोकस पे रहेगा वो है Grasim. यहाँ पे बोर्ड ने अप्रूवल दे दी है चार हज़ार करोड़ को जो है जुटाने के लिए। ऑफकोर्स ये राइट्स इशू द्वारा जो है जुटाया जाएगा, लेकिन जो कैपेक्स फंड की यूज़ होगी वो डेट रिडक्शन के लिए होने वाली है। तो ये आपका तीसरा स्टॉक रहेगा। चौथा स्टॉक जो फोकस में रहेगा वो अर्निंग स्पेसिफिक है, वो है CEAT. सीक्वेंशियली अगर नंबर्स की बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स देखने मिली है और टायर कंपनीज की जो होती है एक लैग होती है, यहाँ पे जो क्रूड प्राइस की गिरावट देखने मिली अब उसकी बेनिफिट्स देखने मिल रही है। तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहला है कि जो वॉल्यूम ग्रोथ है सीक्वेंशियली वहाँ पे रिप्लेसमेंट डिमांड में अच्छा देखने मिला है और जो सीक्वेंशियल ग्रोथ आई है वो फेस्टिव सीजन के डिमांड से देखने मिला है। और ग्रॉस मार्जिन की बात करें तो यहाँ पे जो है सीक्वेंशियली 230 बेसिस पॉइंट्स पे जो है इंक्रीज देखने मिला है। पांचवा स्टॉक रहेगा सेलान एक्सप्लोरेशन का, बहुत स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, हायर क्रूड प्राइजेस और हायर प्रोडक्शन के कारण नंबर्स बढ़े हैं। सिक्स्थ जो आपका चौथा स्टॉक है वो है डेटा पैटर्न्स और यहाँ पे एक स्ट्रेटेजिक टेक्नोलॉजी एग्रीमेंट जो है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस के साथ उन्होंने किया है, जहाँ पे उनकी जो कैपेबिलिटी है रडार की उस पर जो है बेनिफिट देखने मिलेगा। तो ये आपका छठवां स्टॉक होगा। सातवां स्टॉक होगा पराग मिल्क फूड्स। यहाँ पे बात करें तो सिक्स सेंस वेंचर फंड ने जो है अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, लगभग 25 बेसिस पॉइंट से ऑलमोस्ट साढ़े सात परसेंट कर दिए, तो स्टॉक में पॉजिटिव रिएक्शन देखने मिल सकता है।
आठवां स्टॉक जो है उसको हम बताने के पहले बता दें कि ये हमारी बिग बोल्ड ब्रोकरेज की जो है फोकस में रहने वाली कंपनी है और यहाँ पे जो आठवां स्टॉक है वो रहेगा एक्सिस कैपिटल का दीपक नाइट्रेट। उन्होंने जो है इनिशिएट बाई किया है, टारगेट प्राइस रखा है twenty five hundred and twenty rupees पर शेयर। और बता दें कि import substitution led growth opportunity के कारण जो है स्टॉक में मोमेंटम देखने मिल सकता है। तो हमने आपको आठ शेयर्स बता दिए, सात खबरों वाले शेयर्स, आठवें शेयर हुए आपके बिग बोल्ड ब्रोकरेज का। लेकिन एक नौवां शेयर भी है जो हमारा एक सेगमेंट है जिसे मैं जाना चाहता हूँ, वो है खबर गर्म है सेगमेंट। और यहाँ पे जो है खबर सेगमेंट में अगर बात करें तो यहाँ पे जो है नौवां स्टॉक रहने वाला है रेलीगेयर एंटरप्राइजेस। यहाँ पे जो है एस इन्वेस्टर आशीष धवन ने जो है अपनी स्टेक जो है वो ऑलमोस्ट चार परसेंट कर दी है, ये जो है हमें पता चल रहा है। लेकिन याद रखिए सितंबर क्वार्टर में भी उन्होंने अपनी स्टेक बढ़ाई थी, लगभग आप कह सकते हैं 66 बेसिस पॉइंट से स्टेक बढ़ा के 2.32 परसेंट कर दी है। अब ये जो है बड़े इन्वेस्टर है बाज़ार के, और कंपनी अगर बात करें तो वो खुद भी एक रिस्ट्रक्चरिंग पे जो है फोकस पे है और वेंचुरा ने इनिशिएट किया है रेटिंग ऑलमोस्ट 471 रुपीज़ पर शेयर का बाय रेटिंग रखा और कंपनी जो है वन टाइम सेटलमेंट और डेट रिस्ट्रक्चरिंग कर रही है, तो इस स्टॉक को भी ज़रूर अपने रडार में रखिएगा। तो आज जो थे हमने आपके नौ स्टॉक बता दिए, नौ के नवरत्न शेयर्स जो आप अपने रडार में रखिएगा और पेन एंड पेपर से नोट करके रखिएगा दिन के ट्रेड में।
बिल्कुल सर, मैंने नोट कर ही लिए हैं। आप पेन एंड पेपर की शरद बात बोल रहे थे, आपने जो शेयर्स बताए ना, ये मैं दिखा भी देता हूँ दर्शकों को, मैं बाकायदा अपने साथ कॉपी रखता हूँ और आपके सारे शेयर्स मैंने इस बीच नोट भी किए हैं। और मैं ये बोलना चाहूँगा कि नौ बजे, कोई आदमी सुबह आठ बजे नहीं उठ पाता, ऑफिस जा रहा है, कुछ है, मार्केट के जस्ट खुलने से पहले ये जो सेगमेंट है ना, ये संजीवनी बूटी की तरह है आपके लिए। आप इसको रख लीजिए, कहीं भी फंस जाओगे तो आप पार हो जाओगे इससे। तो ये एक नौ बजे के जो नौ शेयर्स हम आपके सामने रखेंगे ना, और मैं ये अपने प्रोड्यूसर साहब से रिक्वेस्ट भी करूंगा, ये सिर्फ नवरात्रों तक मत रखिएगा, इसको आगे भी कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि ये आपकी समरी आपका अर्क की तरह काम करेगा, जिस्ट की तरह काम करता है। बहुत शुक्रिया, thank you very much Sharad, आपने अच्छे से सारी चीज़ बता दी और आपका लास्ट शेयर काम का भी है रेलीगेयर जो आप बता रहे थे। खैर आगे बढ़ते हैं।